नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है सनोज कुमार, umang study में आप सभी का स्वागत है। हमारे साथ इमरान जी हैं जिनका कि पच्चीस तारीख को डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन हुआ था नॉर्दर्न रेलवे के दिल्ली डिवीजन में, और आज यानी कि मतलब तीस अप्रैल को उनका जो है सो कि पुरानी दिल्ली पुरानी कोठी रेलवे डिविजनल हॉस्पिटल में इनका मेडिकल था। तो ये आपके साथ एक्सपीरियंस शेयर करेंगे कि कितने बजे इनको रिपोर्टिंग के लिए बुलाया गया था और कितने में इनको एंट्री मिली और पूरा डिटेल प्रोसेस अंदर में क्या क्या टेस्ट हुआ और जो है कितने बजे इनका मेडिकल खत्म हुआ। उसके बाद भी कोई डाउट रह जाएगी तो हम लोग बाद में इमरान जी से पूछ लेंगे। तो अगली आवाज इमरान जी की।
जी सर, मैं इमरान अली बोल रहा हूँ जी।
हम्म
हमें पच्चीस तारीख वेरिफिकेशन के बाद तीस अप्रैल को पुरानी दिल्ली में बुलाया गया। बजे रिपोर्टिंग टाइम था, लेकिन वहाँ पर साढ़े नौ बजे हमारा मेडिकल स्टार्ट हुआ।
हम्म
उसमें सबसे पहले ब्लड और यूरिन टेस्ट हुए।
हम्म हम्म
उसके बाद चेस्ट का एक्सरे लिया गया,
हम्म
उसमें अक्सर सभी बच्चे फिट बताए गए।
हम्म हम्म
हाँ। उसके बाद विजन टेस्ट हुआ
हम्म
आंखों का।
हम्म
तो उसके बाद आखिर में
हम्म
जो मेडिकल बोर्ड बैठता है उन्होंने जो है चेकअप किए
हम्म हम्म
और उसके बाद सभी को जो है भेज दिया कि आरआरबी दिल्ली से जो है आपके पास मैसेज आ जाएगा।
हम्म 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 हम्म
बस इतना ही था।
अच्छा, तो आ, कितने बजे खत्म हुआ आपका ये डीवी मेडिकल?
लगभग चार बज गए थे सर।
अच्छा, तो ये जो विजन टेस्ट में हुआ, विजन टेस्ट में क्या क्या टेस्ट हुआ?
विजन टेस्ट में वे गोल घेरे से ऊपर नीचे दाएं बाएं
हम्म
देखने होते हैं। ऊपर सिक्स बाई अट्ठारह, six by nine, six by six तो नहीं दिखा रहे थे, लेकिन सिक्स बाई नाइन तक दोनों आंखों में कभी एक आंख इधर से दबा करके एक आंख इधर से रख करके दोनों तरफ से देख रहे थे।
हम्म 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 आज टोटल कितने बच्चों को बुलाया था?
फिर उसमें पढ़ पढ़वाया भी जा रहा था लगभग
दस बच्चे को। अच्छा।
कि पढ़िए ये नाइन है, सेवन है, फिफ्टी सेवन है, तो कलर ब्लाइंडनेस देखते हैं उसको।
हम्म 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 अच्छा अच्छा।
तो वो भी अक्सर सभी बच्चों के ठीक ठाक हुए हैं।
हाँ, विजन टेस्ट में और कुछ इसके अलावा जितना आपने बताया?
हाँ, इसके अलावा थोड़ा सा पढ़वाया जाता है, बारीक अक्षर जो हैं
अच्छा अच्छा।
वो पढ़वाए जाते हैं पढ़ करके बच्चों को कि ठीक पढ़ ले, लेते हैं या
हम्म हम्म अच्छा।
दूर की नज़र नज़दीक की नज़र कैसी है कैसी नहीं।
हम्म हम्म
या जिनको वैसे पढ़ने में दिक्कत है तो उनको चश्मा लगा करके जो है सहूलियत दी जाती है कि हाँ चश्मा लगा कर भी अगर वो देख लेते हैं, पढ़ लेते हैं तो उनको फैसिलिटी।
हम्म हम्म
क्योंकि ग्रुप डी का मेडिकल इतना ए वन मेडिकल तो है नहीं,
हम्म हम्म
तो इसमें गुंजाइश रहती है कुछ।
अच्छा अच्छा।
विजन टेस्ट में और कुछ इसके अलावा?
जी इसके अलावा तो और कुछ नहीं।
अच्छा, यूरिन टेस्ट की रिपोर्ट तुरंत आ गई कि बाद में आएगी फ्यूचर में?
ये बाद में ही कहा है कि बाद में आएगी, बाद में बता देंगे।
अच्छा
वेबसाइट पर कह रहे कि अपनी वेबसाइट पर चेक कर लीजिएगा कुछ दिनों के बाद। यहाँ से जो भी रिपोर्ट है हम R R C Lajpat Nagar भेज देंगे।
अच्छा अच्छा
उसके बाद जो है जो भी होगा वो आपको पता लग जाएगा यहाँ से पता।
अच्छा, और ब्लड का भी?
जी जी ब्लड का।
अच्छा, और टोटल कितने, दस बच्चों को बुलाए थे आज?
जी जी टोटल दस बच्चों को बुलाया गया था।
हाँ, दसों बच्चे पी डब्ल्यू डी कैटेगरी के होंगे?
जी जी जी
अच्छा, सारे प्रेजेंट थे, कोई एब्सेंट भी थे?
जी सभी प्रेजेंट थे लगभग।
तो किसी को मेडिकली अनफिट भी किया गया?
जी नहीं, अभी तो किसी कोई रिपोर्ट नहीं मिली ऐसे ही किसी को।
तो यही चार पांच टेस्ट हुआ आप लोगों का ना, urine test, blood test, x-ray और विजन टेस्ट, बस इतना ही ना?
जी जी जी
और पाइल्स,
जी नहीं, उसके बारे में नहीं हुआ कोई टेस्ट
हाइड्रोसिल,
ना, ये भी नहीं हुआ।
फ्लैट फुट,
जी ना, ये भी नहीं हुआ,
ईयर, कान कान हाँ हाँ
ये भी नहीं हुआ। जिनको प्रॉब्लम है उनको जो है दिल्ली जो बड़ा अस्पताल है उसके लिए रेफर कर दिया है।
हाँ हाँ।
वहाँ से ऑडियोमेट्री रिपोर्ट ले जा करके बनवा करके जो भी डॉक्यूमेंट्स होंगे उनके आधार पर जो है देख सकते हैं।
अच्छा अच्छा, हम्म हम्म। अच्छा,
वो बात बाद में कल पता लगेगा।
क्या मतलब बोले, मैंने समझा, थोड़ा एक बार फिर से बताएंगे?
अब जैसे किसी कान में प्रॉब्लम है
हम्म हम्म।
तो उसके लिए ऑडियोमेट्री जांच होगी,
अच्छा अच्छा।
तो उसके लिए जो बड़ा अस्पताल है दिल्ली का, नई दिल्ली का, तो उसमें जो है डॉक्टर जो है ई एन टी सर्जन वो अपनी ऑडियोमेट्री रिपोर्ट लगाएंगे।
हम्म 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 हम्म।
फिर उसके बाद वो जो है वहाँ जमा करना पड़ेगा।
अच्छा, तो आपकी जांच हुई थी आज?
जी
आपकी कान की जांच हुई थी आज?
नहीं, आज नहीं हो पाई।
तो आपकी कल होगी कान की जांच?
जी जी कल हो।
तो कल आपको फिर से जाना है?
जी कल फिर जाएंगे।
तो कान की जांच सारे बच्चों की हो रही थी कि केवल आपकी हुई?
नहीं, तीन बंदे हैं कैटेगरी के।
तो जो कान वाले कैटेगरी के केवल उन्हीं का होगा ना?
जी जी जी
अच्छा, और दांत,
जी
दांत दांत की जांच?
दांत
हाँ।
ना ना दांत दूंत नहीं हुए।
अब कुछ कुछ बोल रहे थे बच्चे की घुटने से उनकी आवाज आ रही है, तो उनको किसी तरीके का कोई प्रॉब्लम?
घुटने वाली तो कोई ऐसी बात नहीं, बाकी है कि जो ऑर्थोपेडिकली हैं हाथ पैर वाले शॉर्टनिंग है, तो देख रहे थे कि कितनी है कितनी नहीं लंबाई हाथ की पैर की,
अच्छा। हाँ हाँ। अच्छा अच्छा।
तो वो सत्यापन करते हैं कि जिस प्रकार का सर्टिफिकेट बना हुआ है मेडिकल, तो वो उस पर खरे उतर रहे हैं कि नहीं उतर रहे हैं जांच।
हम्म हम्म हम्म। अच्छा, मतलब ऐसा नहीं है कि आप हैंडीकैप नहीं है और किसी तरह से जुगाड़ से सर्टिफिकेट बनवा लिए तो वैसा नहीं चलेगा।
जी जी जी
अच्छा। हाँ, और कोई टेस्ट इसके अलावा?
जी इसके अलावा तो और कोई टेस्ट नहीं।
हाँ, तो जो बच्चे अभी मेडिकल के लिए जाने वाले हैं दिल्ली या तो फिर किसी अदर जोन में भी जाने वाले हैं, तो आप उनको अपने तरफ से क्या सलाह देना चाहेंगे?
बस हम यही सलाह देना चाहेंगे कि हमेशा जो है खुश रहें, स्वस्थ रहें, किसी भी प्रकार की कोई टेंशन ना लें
हम्म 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 हम्म
और ईश्वर को याद रखें, अपने माता पिता को जो है आदर करें, सम्मान करें, उनसे प्रेम करें और भाईचारा जो है कायम करें पूरी दुनिया के अंदर अमन शांति, और मेहनत से काम करें, मेहनत से पढ़ें।
हम्म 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 हम्म। अच्छा। हम्म
कोई भी काम जो है छोटा नहीं होता, आदमी छोटे से ही बड़ा बनता है।
हम्म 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 हम्म।
तो यही हमारी।
हाँ, तो कल जो है सो कि आपकी फाइनल कंप्लीट हो जाएगी, कल के बाद फिर आप घर के लिए निकल जाओगे।
जी जी जी
तो आज आप कहाँ रुके हो, होटल में कि आपको कोई फ्रेंड वगैरह है?
बस फिलहाल तो यहाँ इधर आए थे, गुरुद्वारा है जी
हम्म हम्म।
शीशगंज
अच्छा अच्छा।
चांदनी चौक में, कल भी यहीं थे, यहीं आए थे
अच्छा अच्छा। हम्म हम्म।
क्योंकि होटल वगैरह तो बड़े महंगे होते हैं।
अच्छा अच्छा, आप वही है ना जो अपने पापा के साथ आए थे, मुझसे गुरुद्वारा के बारे में पूछ रहे थे, मैंने आपको बताया था गुरुद्वारा के लिए।
जी
अच्छा, चलिए ठीक है। और और भी मेडिकल में कोई डाउट होगा बच्चों का तो वो मुझसे पूछ सकते हैं, इमरान जी का मेरे पास नंबर है, मैं इमरान जी से उनको क्लियर करके बता दूंगा। तो और कुछ इमरान जी जो आप बताना चाहेंगे बच्चों को?
कोई बात नहीं जी, बस मैं अपनी ओर से शुभकामनाएं देना चाहूँगा सभी जितने भी कैंडिडेट हैं जिन्होंने आवेदन किया है, सभी का भविष्य सुखद हो, सफल हो, जिंदगी में जो है और कामयाबी बुलंदी में अता करें,
हम्म। अच्छा। हम्म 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 हम्म। तो एक्सरे का रिपोर्ट भी तुरंत आ जा रहा था कि उसमें टाइम लग रहा था अ, इमरान जी?
हासिल करें। रिपोर्ट तो देखो जी फाइनल तो बाद में पता लगेगा, लेकिन जो है वैसे ही जनरली बोल दिया था उन्होंने कि हाँ सब फिट हैं, ऐसा ही सुनने में आया था, लेकिन यह है कि वो रिपोर्ट का जो मामला है वो बाद में ही पता लगेगा
हम्म। अच्छा अच्छा।
तो क्या कुछ है क्या।
कौन सा कैटेगरी का मेडिकल फिट सर्टिफिकेट दिया गया
जी?
आपको? कौन सा कैटेगरी का मेडिकल फिटनेस सर्टिफिकेट दिया गया?
अभी कोई सर्टिफिकेट नहीं दिया गया सर।
अच्छा, नहीं जैसे कुछ अदर जोन के बच्चे थे, मुरादाबाद हुआ और आपका मुंबई हुआ, उन लोग बोल रहे थे कि जिन बच्चे का मेडिकल अच्छे से कंप्लीट हो जा रहा था तो उनके सामने उनको डॉक्टर बता दे रहे थे कि आपका बी वन कैटेगरी का मेडिकल ओके है, फिर वहां पे स्टूडेंट का साइन करवा लेते थे और थंब इंप्रेशन ले लेते थे।
बाद जी नहीं, ऐसा कुछ नहीं बोला गया अभी।
तो आपके पास कोई प्रूफ है कि आपका मेडिकल कंप्लीट हो गया है?
नहीं, अभी मेडिकल कंप्लीट हुआ नहीं ना, कल जाना है अभी।
अच्छा, तो कल के बाद कोई पर्ची वगैरह देंगे आपको वो?
नहीं, पर्ची तो नहीं देंगे, लेकिन ये है जनरली ऐसे ही बोल देंगे यहाँ वही हो गया, क्योंकि जो और तो पेडिग्री थे या वो थे उन सबको लिस्ट कह दिया कि आप अपने घर जा सकते हो, जो डॉक्यूमेंट वगैरह जो थे जमा कर लिया होंगे उनके,
अच्छा
कि आपको जो है बस वहीं से सूचना मिलेगी इंटरनेट के वेबसाइट के माध्यम से।
अच्छा, तो पच्चीस तारीख से ही आप दिल्ली में ही रुके हुए कि घर गए थे?
जी, घर चले गए थे, दोबारा आए थे।
अच्छा, चलिए, आपका बहुत बहुत धन्यवाद इमरान जी, आपने अपना कीमती समय निकाला बच्चों की भलाई के लिए, और आपको umang study टीम की तरफ से बहुत बहुत बेस्ट ऑफ लक कि आपका जल्दी से सिलेक्शन हो और आप टीम umang study को भी मिठाई खिलाएं।
जी ज़रूर, ये तो हमारा सौभाग्य है सर, हमें जो है आप जैसे होनहार प्रतिभाशाली लोगों से जो है बात करने का सौभाग्य हमें मिला।
और यहीं पे रुकना, अरे नहीं नहीं इमरान जी, हम लोग सब जो है सो कि भगवान के संतान हैं और हम लोग सब आपस में भाई भाई हैं। ये हमारी खुशकिस्मती है कि हम लोग एक दूसरे से मिल पाए umang study प्लेटफॉर्म के थ्रू।
जी जी
और अपने आप को यहीं पे रोकना नहीं है, अभी इससे भी आगे बढ़ना है।
जी जी
ग्रुप डी है, फिर एन टी पी सी है, और हमें बढ़ती का नाम जिंदगी, हमें आगे अपनी जिंदगी में बढ़ते रहना है तरक्की की राह पे।
जी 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 हाँ, कभी भी जो है रुकना नहीं चाहिए, हमें भी सोच।
हाँ, एक एक स्टेप अभी मैंने क्लियर किया है, मुझे कॉन्फिडेंस आया, अभी हम लोग और आगे बढ़ेंगे।
जी जी हाँ, हमेशा बढ़ते रहना चाहिए सर।
ओके फ्रेंड्स, तो इस ऑडियो कन्वर्सेशन को अभी हम लोग यहीं तक रखते हैं। फिर भी आशा करता हूं कि ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। ये वीडियो आपको कैसा लगा मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। और यदि अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगे इस वीडियो को लाइक कीजिएगा और अपने सारे फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिएगा जिनका भी मेडिकल होने वाला है। और इस वीडियो से संबंधित कोई भी आपका सवाल या सुझाव हो तो इस वीडियो के कमेंट सेक्शन में कमेंट कीजिएगा। इमरान जी का नंबर है हमारे पास, हम आपके कमेंट का जवाब जो है कि इमरान जी के थ्रू देने की कोशिश करेंगे। आपने मुझे इतना टाइम दिया, सारे व्यूअर्स ने।